Gajar ka halwa बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक केजी गाजर ली है। आप ज़्यादा कम भी कर सकते हैं, आपको जितना हलवा बनाना है उतनी गाजर ले लीजिए। तो यहाँ पे मैंने गाजर को अच्छे से वॉश करके इसका सारा पानी निकाल दिया है, बिल्कुल भी पानी नहीं है। और आज मैं यहाँ पे बिना कद्दूकश किए हुए Gajar ka halwa बनाने वाली हूँ, वो भी कड़ाही पे, कुकर में नहीं बनाऊँगी। आप चाहें तो कुकर में भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक प्लेट ले लेंगे और गाजर का जो ऊपर वाला पार्ट होता है ना, उसे हम नाइफ़ की सहायता से इस तरह से इसका छिलका उतार देंगे। आप चाहें तो छीलने वाली जो नाइफ़ आती है ना, उससे भी इसका छिलका उतार सकते हैं, बट इससे थोड़ा सा हल्का हल्का ही हमें निकालना है इसका छिलका, बहुत ज़्यादा नहीं निकालना है। तो मैं नाइफ़ की सहायता से ही इसको इस तरह से निकाल दूँगी। और जो इसका साइड का भाग है ऊपर नीचे का, इसको मैं कट कर दूँगी इस तरह से। ये बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता है। तो ये देखिए, मैंने इस तरह से गाजर को छील लिया है। इसी तरह से हम दूसरी भी गाजर छील लेंगे। और ये देखिए, मैंने यहाँ पे छीलने वाली छीलनी भी रख रखी है, लेकिन मैं उससे नहीं छीलूँगी। और सेम तरीके से हम सारी गाजर छील कर रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने सारी गाजर यहाँ पे छील कर रेडी कर लिया है, देख सकते हैं आप। और अब हम क्या करेंगे, गाजर को नाइफ से कट कर लेंगे, इसके पीसेस कर लेंगे। तो यहाँ पे प्लेट ले लेते हैं और गाजर को हम इस तरह से कट करेंगे बीच से। और बीच से कट करने के बाद इसके हम जो वाइट वाइट पार्ट दिख रहा है, इसको भी हम थोड़ा सा निकाल देंगे, थोड़ा थोड़ा सा, क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा होता है ना और इसका टेस्ट भी अच्छा नहीं लगता है, तो हम थोड़ा सा निकाल देंगे। अगर आप नहीं निकालना चाहते तो ऐसे भी कट कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे हल्का हल्का निकाल दूँगी। और इस तरह से हम इसके पीसेस कर लेंगे। हमें बहुत बड़े पीसेस नहीं करने हैं, इसी तरह से पीसेस करने हैं ताकि ये आसानी से पक जाएं। तो ये देखिए, मैंने इस तरह से इसके पीसेस कर लिए हैं और सेम तरीके से हम सारी गाजर को काट कर रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने सारी गाजर को काट कर रेडी कर लिया है। देख सकते हैं मैंने इसके इस तरह से पीसेस किए हैं, बहुत बड़े पीसेस नहीं किए हैं और ना ही बहुत छोटे किए हैं, मीडियम साइज़ के पीसेस कट किए हैं। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे ले लेंगे कढ़ाई और इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून घी और इसमें हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं काजू और बादाम ली हूँ, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं अपनी पसंद के, जो भी आपको पसंद हो। हल्का सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे रोस्ट हो गए हैं, तो मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ।
और अब हम पैन में वापस से दो टेबल स्पून घी डालेंगे और अब हम इसमें गाजर को भी फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैं कटी हुई गाजर को डाल देती हूँ और इसे हम चलाते हुए पाँच मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। पाँच मिनट तक हमें लगातार इसे भूनना है। तो ये देखिए, इसे भूनते हुए हमें पाँच मिनट हो गए हैं और इसका देखिए कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, ढक के दस मिनट के लिए इसको पकाएंगे और हमें इसे बीच-बीच में चलाते भी रहना है और हम दस मिनट बाद चेक करेंगे। तो ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं और देख सकते हैं गाजर कितनी सॉफ्ट हो चुकी है और इसका कलर भी एकदम चेंज हो गया है यहाँ पे। तो अब हम फिर से इसे ढक देंगे और फिर से पाँच मिनट बाद हम चेक करेंगे। तो ये देखिए गाजर का कलर एकदम से चेंज हो गया है और गाजर सॉफ्ट भी हो गई है। और वापस से हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं। पाँच मिनट बाद हम फिर से चेक करेंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और गाजर एकदम से कुक हो गई है, अच्छे से कुक हो चुकी है। मैं चेक करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए गाजर बहुत अच्छे से पक गई है, देख सकते हैं। तो अब क्या करेंगे हम, अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो यहाँ पे मैं अभी हाफ के जी दूध डाल रही हूँ ताकि जो गाजर है ना थोड़ा सा और सॉफ्ट हो जाए। तो मैं इस पर अभी हाफ के जी के करीब दूध डालूँगी, बाकी मैं बाद में डालूँगी। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसे फिर से ढक के पकाएंगे। तो चलिए अब हम इसे ढक देते हैं और पाँच मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, दूध भी गाढ़ा हो गया है और गाजर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ले लेंगे मैशर और मैशर की सहायता से हम इसको मसल देंगे ताकि ये अच्छे से घुट जाए। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप इसे चमचे से, किसी भी चीज़ से आप इसे ऐसे मसल सकते हैं। और ये देखिए ये कितने अच्छे से मैश हो गया है। देखिए बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि मैंने इसे कद्दूकस नहीं किया है, ऐसे लग रहा है कि इसे कद्दूकस किया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हाफ के जी दूध और डालेंगे और इसे चला देंगे। और अब हम ढक के इसे 10 से 15 मिनट के लिए कुक करेंगे। हम बीच-बीच में चेक भी करते रहेंगे। तो ये देखिए 10 से 15 मिनट हो गए हैं, दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे चीनी। तो चीनी आपको जितना मीठा पसंद हो उस हिसाब से ऐड करिए। और हम डालेंगे साथ ही इलायची पाउडर।
और इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स भी, जो भी हमने लिए हैं वो ड्राई फ्रूट्स भी डाल देते हैं। और अब हम इसे खुला ही पकाएंगे, ढकेंगे नहीं। तो यहाँ पे मैं इसमें किशमिश भी ऐड कर देती हूँ और बादाम और काजू जो रोस्ट किए थे। आप ड्राई फ्रूट्स कोई भी ले सकते हैं, अगर नहीं पसंद है तो आप मत डालिए। और अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून Milk Powder. इससे बहुत ही अच्छा खोए जैसा टेस्ट आता है, बिल्कुल भी नहीं पता चलता है कि हमने इसमें खोया नहीं डाला है। आप कभी भी बनाइएगा तो दस रुपए का आता है और दो टेबल स्पून Milk Powder डाल दीजिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा खोए जैसा। तो अब यहाँ पे मैं एक टेबल स्पून घी ऐड करूँगी। अगर आपको घी डालना है तो डालिए, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। और हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। देखिए Gajar ka halwa बन चुका है और देखिए कितना अच्छा बना है, दानेदार दिख रहा है। तो यहाँ पे मेरा हलवा बनकर रेडी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और देख सकते हैं कितना बढ़िया दानेदार Gajar ka halwa बनकर रेडी हुआ है। ये देखिए आपको दिख रहा होगा दानेदार। तो अब इसको हम ड्राई फ्रूट से थोड़ा सा गार्निश कर देते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे काजू और बादाम से हलवे को गार्निश कर दिया है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में Gajar ka halwa आप लोग भी खाइए, हमारी तरफ से आप लोगों के लिए भी। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, अगर न्यू है तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching, take care.